हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारी यूटूब चैनल पर तो गाइस आज की सुड़ो में हम आपको बताने वाले हैं कैमरा के कीप स्टोपिंग प्रॉलम के बारे में कि अगर आप कभी कैमरा ओपन नहीं हो रहा है या फिर कोई भी प्रॉलम आ रही है तो कैसे आप उसे ठीक कर सकते हैं तो गाइस वीडियो में बने रहे है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आगे भी आप ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो पाने वाले हैं तो सबसे पहले क्या करना है आपको अपने settings में जाना है settings में जाने के बाद आपको देखिए अगर आपके phone में search बार रहेगा तो इस पर click करना है और यहाँ पर type करना है app जैसे यह आप आप type करेंगे यहाँ पर apps, list या फिर app management नाम की setting मिलेगी आप इन में से किसी पर भी click कर सकते हैं और guys अगर आपके phone में search वाला option नहीं है तो फिर आपको आना है नीचे और एक setting खुजनी जिसका नाम रहेगा app management app manager जहां पर आपके सभी apps रहते हैं setting में आपको वाँ पर जाना है फिर आपको app list पर click करना है click करने वाद आपको आना है नीचे c पर camera पर click करना है फिर storage usage पर click करना है फिर यहाँ से clear cache फिर clear data और ok कर देना है फिर आना है back फिर का इस बीच में देखें लिखा हुआ है force stop आपके भी phone पे कहीं पर लिखा होगा force stop इस पर click करना है force stop कर देना है अब आपको आना है नीचे और यहां पर एक option है data देखें permission को option है पर क्लिक करना है और यहां पर जितने भी है इस्ट्रेज को अलाव कर देना है फिर बैक आना है फिर आपको microphone अलाव कर देना है तो यहां से अलाव कर देते हैं फिर आते हैं बैक जो जो अलाव रेंगे उसे यहां से अलाव कर देना है फिर आना है बैक आपको और अब आपको अपने कैमरा को ओपन करना है ओपन करने के बाद नीचे OK का एक option लेगा OK पर किलिक करना है जैसे देखिए OK कर देते हैं आपका कैमरा ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपका सब को सही से वर्क करेगा या फिर काई सितना करने के बाद भी सही नहीं होगा तो एक बाद अपने फोन को restart या reboot कर देना power run को press करेंगे restart या reboot कर सकती है तो इस तरह सही कर सकते हैं आज की वडियों बस्तिना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक्यू